गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों। पाठ आठ जो पूरक पठन है हिरनी, इसके लेखक डॉक्टर रत्न कुमार सांबरिया जी है। उन्होंने इस पाठ के माध्यम से हमें यह सीख दी है कि जीवन में माँ जो है हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, चाहे वो मानव की हो, पशु की हो या पक्षी की हो, वो अपने बच्चे के लिए अपनी जी जान लगा देती है। इस पाठ के माध्यम से उन्होंने जीवन की किसी घटना के रोचक प्रभावी वर्णन को प्रभावी वर्णन को बहुत ही सुंदर तरीके से कहानी में प्रस्तुत किया है। ऐसी जो कहानियां हैं उनमें जो पात्र अथवा चरित्र का अधिक महत्व होता है। कहानी इतनी भावना प्रधान होती है कि पढ़ते समय संबंधित घटना या प्रसंग का चित्र आंखों के सामने उभर कर आ जाता है। ऐसी ही कहानियों के चित्रात्मक कहानी कहते हैं। ऐसी जो कहानियां होती है, ऐसी कहानियों को चित्रात्मक कहानियां कहते हैं। जैसे भावना प्रधान कहानियां, जो कहानी हम पढ़ते हैं लेकिन चित्र के स्वरूप में वो हमारे आंखों के सामने प्रकट हो जाते हैं। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने एक कठोर हृदय की सहृदयता और अपने प्रति किए गए उपकार के प्रतिदान का चित्रण बड़े ही मार्मिक ढंग से किया है। आपने इस कहानी का, इस पूरक पठन का कल आधा हिस्सा पढ़ा था। आज हम उसके आगे वाला हिस्सा पेज नंबर 35 से शुरुआत करेंगे। उसका हृदय विदीर्ण हो आया था, यानी भावुक हो गया था। कौन? लच्छीनाथ। उसने छुरा वही जमीन में गाड़ दिया था और छुरा उसने जब वो उसका हृदय व्याकुल हो गया और वह दया भाव उसके मन में जागा और उसने छुरा है जो जमीन में गाड़ दिया था। स्नेहिल हाथों से, स्नेहिल हाथों उसने बच्चे को गोदी में उठा लिया था और जो शावक था, हिरन का बच्चा, उसको अपने गोदी में लच्छीनाथ ने उठा लिया।
वह कदम दर कदम उधर बढ़ता चला गया जहां उसकी मां खड़ी हुई थी, और धीरे धीरे वह उस दिशा में चलता गया जिस दिशा में उस शावक की मां जो हिरनी है वह खड़ी थी। उधर शावक को लेकर लच्छीनाथ खेत की ओर बढ़ा था और इधर श्वान छुरे को मुंह में भर कर झोपड़ी की ओर चला आया था। और एक तरफ लच्छीनाथ जो है वो शावक को गोदी में उठाकर उसकी मां के पास जा रहे थे, दूसरी तरफ उसका जो श्वान है कुत्ता जिसका नाम शेरू है, वह छुरे को मुंह में भरकर झोपड़ी की ओर चला गया। बालक का जी मां की आत्मा में बसता है। बालक का जी मां की आत्मा में बसता है कि मां जो होती है अपने बच्चे के लिए व्याकुल रहती है। जब तक अपने बच्चे को नहीं देख लेती तब तक उसकी आत्मा जो है वह शांत नहीं हो सकती। और यहाँ तो मौत के मुंह में शावक जो है वो गया है और यह देखकर उसकी जो माँ है वो क्या हो चुकी थी, बहुत ही व्याकुल हो चुकी थी। जिस माँ का बच्चा मौत के मुंह में हो उसे अमन कहा। अमन यानी शांति। जिस किसी माँ का बच्चा मौत के मुंह में गया है तो वह माँ शांत नहीं बैठ सकती, वो बेचैन हो जाती है। चिंता उसे सताती है कि मेरा बच्चा वहां से जीवित आएगा या नहीं। उसको बहुत चिंता सताई रहती है, बेचैन सी रहती है। हिरनी की सांसें जैसे उसके फेफड़ों और पसलियों में से पसलियों में ही सिमटी हुई थी। और हिरनी की जो सांसें है उसके हृदय, फेफड़ों और पसलियों में ही सिमटी हुई थी, अटक गई थी। वो उसे सांस लेना भी मुश्किल हो रहा था। ममता की अदृश्य डोर से बंधी हिरनी वह आड़ी देख कर खड़ी हुई थी, जो दिखाई न दे। ममता प्रेम, जो अपने शावक के प्रति उसका प्रेम था और जो अदृश्य डोर से बंधी थी, मानो एक डोर वहां बंधी थी जो डोर आंखों को दिखाई नहीं दे रही थी, ममता की डोर, लेकिन हिरनी वहां आड़ी देख कर खड़ी हुई थी और वह अपने जगह पर इस तरह से खड़ी हो चुकी थी, ना उसे किसी प्रकार का ध्यान था कि वो कहाँ खड़ी है, उसके सामने कौन आए हैं, वो उस क्या बदलाव हुए हैं, पड़ोस में क्या हो रहा है, इसे इसका कुछ भी अंदेशा उसे नहीं था। और ममता की अदृश्य डोर ने उसे मानो वहां पर क्या कर लिया था, बांध लिया था। बच्चे को लेकर लच्छीनाथ खेत में पहुंच गया पहुंच गया था और उस शावक को लेकर लच्छीनाथ जिस खेत में हिरनी खड़ी थी, शांत शांति से बहुत ही स्तब्ध, बिना हलचल किए तृण सागर में खड़ी हिरनी कन्नौतियां उठाए एक सांस उधर ही देखे जाती थी। तृण सागर की, तृण यानी घास, सागर यानी समुद्र का, यानी समुद्र के रूप में, तो जो मानो घास का वो सागर है, जो खेती थी वो मानो वहां उपज नहीं होती थी, तो वहां पर सब घास उगकर आती थी। तो इतनी बड़ी बड़ी घास वहां पर उग कर आई थी कि उस घास में वो खड़ी थी और उसी घास में, इतनी बड़े बड़ी बड़ी घास में, हरी भरी घास में जो है लच्छीनाथ वहां पर जो इसकी दिशा में, हिरनी की दिशा में शावक को लेकर चला आ रहा था। और वहीं हिरनी जो थी वो कनौतियां उठाए एक सांस उधर ही देखे जाती थी। अपने जो कान है, जो पशुओं, जो कनौतियां जो होती है, पशुओं के कान जिसे कहा जाता है, कि जो कान आकाश की ओर इस प्रकार से खड़े कर दिए जाते हैं और जिनसे बहुत ही सूक्ष्मता से ध्वनियों को सुना जा सकता है। इस इस स्थिति में वो कान खड़े होते हैं उनके कि कहाँ से कौन आ रहा है, इस दिशा में बहुत ही चौकन्ना होकर जब वो सुनते हैं तो कान खड़े कर देते हैं। पशुओं के कान जो होते हैं खड़े हो जाते हैं उस समय। उठाए एक सांस और उधर ही देखे जाती थी और उस तरफ ही देखे जा रही थी जिस तरफ से लच्छीनाथ आया था। एकदम उदास, हताश, उदास बहुत दुखी थी, मायूस थी, हताश थी, यानी कि वो कुछ भी नहीं कर सकती थी। शोक, उसे बहुत ही शोक हो रहा था। जैसे देखिए कि अपना कोई परिजन किसी मुसीबत में हो या कोई पुत्र या पुत्री मुसीबत में हो तो माँ रात भर नहीं सो पाती है, ना किसी काम में उसका मन लगता है, ना ध्यान लगता है, बेचैन सी रहती है। उसी प्रकार की जो व्याकुलता है, जो स्थिति है यहाँ पर हिरनी की हो चुकी थी। वो बहुत ही शोक कर रही थी, मनी मन शोक कर रही थी। संतप्त सी, बीच में उसको बहुत क्रोध, थोड़ा क्रोध भी आता था। क्लांत यानी थका हुआ, बहुत थक चुकी थी वो, मानसिक रूप से बहुत ही थक चुकी थी। मानो वह शरीर से नहीं स्थापित संगर संग मरमरी हो। और वहां पर इस स्थिति में वो खड़ी थी कि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वहां पर कोई संग मरमरी जो मूर्त है वो खड़ी है, बिल्कुल भी उसकी हलचल नहीं हो रही है, मानो उसकी सांस रुक गई है। किसी ने देखा कि कोई ऐसा देखता है कि उसे लगे कि यह मूर्ति उसके सामने खड़ी है, शरीरी शरीर नहीं स्थापित संग मरमरी है, यानी कि बिल्कुल हल, उसकी जो हलचल है वो हो ही नहीं रही है। इस प्रकार से वह वहां पर खड़ी थी। अकस्मात यानी अचानक, अकस्मात यानी अचानक लच्छीनाथ की निगाहें, दृष्टि जो है, लच्छीनाथ की निगाहें दूसरी ओर घूमी, दूसरी तरफ घूमी। वह सहम कर रह गया था और वो देखता ही रह गया कि क्या है। दूसरी ओर उसने अपनी निगाहें डाली और वह सहम कर रह गया। पांच छह श्रृंगालों का एक झुंड, श्रृंगालों का एक झुंड यानी सियारों का, जो पांच छह सियार जो है उनका एक झुंड हिरनी से थोड़ी दूरी बनाए खड़ा था। थोड़ी दूरी बनाए सियारों का एक जो झुंड था वो वहां खड़ा था। और ये किसने देखा? लच्छीनाथ ने देख लिया। सियार यह उम्मीद बांधे थे कि मृत प्राय है हिरनी, उसकी सांसें टूट जाएगी और उनका भोग भक्षण होगा। और जो सियार वहां पर आए थे उन्हें ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ये जो हिरनी है ये मृतप्राय है, अभी मरने की स्थिति में है, मानो मर चुकी है।
और जैसे ही उसकी साटी साँसें जो है वो टूट जाएगी, जैसे सांस टूट जाएगी तो हम क्या करेंगे, इसका भोग करेंगे, भक्षण करेंगे। यानी कि हमारी जो भूख है इस शरीर को खाकर मिट जाएगी। इस प्रकार का वो अनुमान लगा रहे थे, अंदेशा लगा रहे थे और दूर खड़े थे और इंतजार कर रहे थे इस घड़ी का कि कब वो अंतिम सांस ले और कब उसको क्या करेंगे, वो उसका भोग करेंगे, भक्षण करेंगे, उसको खाएँगे। लच्छीनाथ ने धरती पर पांव की धमक, लच्छीनाथ ने धरती पर पांव की धमक के साथ उनको हटकार दिया था। और जैसे ही उन्होंने उस खेती में अपने पांव रखे, उन्हें उनके धमक के साथ उनको क्या कर दिया, हटकार दिया था। आवाज दी उसने, इस प्रकार की आवाज दी कि हटकार दिया, उन्हें भगाया वहां से। तो वो डर गए। गीदड़ को कायर का पर्याय कहा। और फिर जब वो डर गए, घबरा गए, तो कायर यानी घबरा जाना, तो वो क्या हो गए वहां से, पर्याय कहा जाता है। तो उसी समान जब भी देखो मृतप्राय शरीर जब पड़े हुए होते हैं तो बहुत सारे गिद्ध इकट्ठा हो जाते हैं। जब जीवित रहता है तो गिद्ध आने की जो संभावना रहती है वो बहुत कम रहती, नहीं आते, डरते हैं, वो कायर होते हैं। लेकिन जब कभी कोई मृत शरीर कहाँ पड़ा हुआ होता है तो वो इतनी भारी संख्या में आकर उस शरीर को नोच लेते हैं। तो फिर कायर यानी कि जिसे हम लोग कहेंगे कि डरपोक, और पर्याय कहा गया, पर्याय यानी विकल्प कहा जाता है। तो धमक आदमी की रूह नजर पड़ती ही वे सब के सब सिर पर पैर रखकर भाग खड़े हुए थे। सिर पर पैर रखकर भाग खड़े होना, इसका अर्थ क्या है कि तेज गति के साथ वहां से भाग जाना या तेज गति के साथ वहां से निकल पड़ना, किसी को नजर न आना। बहुत तेज गति के साथ वो क्या हो गए, भाग गए। कौन? श्रृंगालों का वो झुंड जो कौन से उद्देश्य से वहां खड़ा था कि हिरनी को क्या करेंगे हम, उसकी सांस टूटते ही खाएंगे, उसका मांस खा लेंगे। इस अन, इस उद्देश्य से जो खड़ा था वो वहां से भाग खड़ा हुआ।
लच्छीनाथ ने बच्चा हिरनी के पास छोड़ दिया था और लच्छीनाथ ने क्या किया, वो जो शावक था हिरनी का बच्चा, उसके करीब छोड़ दिया, पास छोड़ दिया था। बूझते दीपक में तेल डालते ही उसकी लो फिर प्रकाशमान होने लगी है। देखिए, बुझता हुआ दीपक है, बहुत ही ऐसा है कि अभी बूझने की कगार पर ही बूझेगा ही, क्योंकि उसमें तेल नहीं है। लेकिन जैसे ही उसमें तेल आ जाता है दिए में, तो वो दीपक फिर से वो उसकी लौ जो है वो फिर से प्रकाशमान होने लगती है, चारों तरफ प्रकाश फैलने लगता है। उसी प्रकार की स्थिति हिरनी की थी। मानो उसके उसके शरीर में से जो प्राण निकलने वाले थे वह प्राण वापिस आने लगे थे। किसके कारण? जो शावक उसके पास आकर उसने जब देख लिया तो वह मानो प्रकाशमान हो गई, मानो उसके जी में जान आ गई। सूद बूद खोई हिरनी में जैसे फिर जीवन ज्योति प्रज्वलित होने लगी थी। और जिसने अपनी सूद बूद खो दी थी वो कहाँ खड़ी है उससे पता नहीं था, किसी बात का पता नहीं था, कब जाकर कभी से सियार उसका इंतजार कर रहे थे वहां पर, और फिर भी उसको अपना ध्यान नहीं था कि सियार आकर खड़े हैं, कब उसे उस पर टूट पड़ेंगे और कब उसको वहां पर उसकी शिकार हो जाएगी और उसका मांस नोच लेंगे, यह भी ध्यान उसको नहीं था। उसने सब सूद बूद खो दी थी। और जैसे ही शावक उसके पास करीब आ गया तो उसके जीवन में ज्योति प्रज्वलित हो गई, यानी जीवन में प्रकाश आ गया। यानी कि उसने देखा कि उसका बच्चा जो है, वो शावक जो है, वो जीवित है। कोई भी माँ हो, जब बच्चे को सुरक्षित देख लेती है, पा लेती है, तो उसकी जो खुशी होती है वह खुशी वह शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकती, वो अपनी भावना शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकती। वह बच्चे की ओर देखकर आंखों में से मानो आनंद के आंसू वहां पर बहाने लगती है कि हे प्रभु, तूने मेरी सुन ली। वह चैतन्य और चौकस हो गई थी। चैतन्य यानी सावध होना, वह चैतन्य और चौकस हो गई थी, सचेत हो गई थी। जंगल विरहनी, जंगल विहरणी की आंखों से टप टप दो तीन बूंदे गिरी। और जंगल में घूमने वाली विरहनी, विहरनी का अर्थ क्या होता है कि जंगल में घूमने वाली जो हिरनी है, जंगल को अपना घर मानने वाली, जंगल को ही अपना सर्वस्व मानने वाली जो हिरनी है, उसकी आंखों में से आंसू निकलने लगे। दो तीन बूंदे उसकी गिरी। सर्द आंसुओं में अब वेदना नहीं, खुशी का भाव झलक रहा था। अब दुख का भाव नहीं था, वेदना का भाव यानी दुख का भाव। सर्द आंखों में अब वेदना नहीं यानी दुख का भाव नहीं, दुख नहीं, खुशी का भाव झलक रहा था। वो खुश हो चुकी थी क्योंकि उसके बच्चे को उसने सुरक्षित देखा, करीब देखा। हिरनी ने लच्छीनाथ की ओर ऐसा देखा मानो वह कोई इंसान नहीं फरिश्ता हो। फरिश्ता यानी देवदूत, जैसे कि ईश्वर ने ही उनको भेजा है कि जाओ ये अच्छा काम करो, नेक काम करो। इस दृष्टि से वो लच्छीनाथ की ओर देखकर उसके एहसान मान रही थी, मानो अपने आंखों से उसके क्या मान रही थी, एहसान मान रही थी। मानो तुम, आपने मेरे ऊपर इतने उपकार किए कि उनको मैं शब्द में व्यक्त नहीं कर सकती। हिरनी ने लच्छीनाथ की ओर ऐसा देखा मानो कोई इंसान नहीं फरिश्ता हो, मानो वो देवदूत हो। हिरनी ने अपने बच्चे को दूसरी ओर अपनी बगल में ले लिया था और दूसरी ओर उन्होंने, वो हिरनी ने क्या किया, अपने बगल में अपने बच्चे को ले लिया था कि माँ का मन है और माँ बच्चे के बिना नहीं रह सकती, और वहीं खड़ी रह गई और वहीं पर वो खड़ी रह गई, रही गई थी। लच्छीनाथ को विस्मय हुआ, वो आश्चर्य हुआ उसे कि अपना टाबर पाने के बाद जो हिरनी को कुचलाते मारते यहाँ से भाग खड़ा होना चाहिए था, यह तो खड़ी मेरी ओर ही लेखे जाती है। कि इसने देखना था कि उसका शावक उसके पास जब आ चुका है, उसका बच्चा उसके पास आ चुका है, उसे मिला है, प्राप्त हो चुका है, फिर भी वो वहां से जाने का नाम नहीं ले रही है। कुलाचे मारना यानी छलांग मारते हुए उसने अब तक भाग खड़ा होना था, भाग खड़ा होना था यानी कि वहां से भाग जाना था, लेकिन वो नहीं गई, वो वहीं पर क्या थी, खड़ी थी। यह तो खड़ी मेरी ओर ही लखे जाती है, देखती जा रही थी, लच्छीनाथ की ओर ही देखी जा रही है और वहां से जा नहीं रही थी।
जंगली जानवरों को भी अपनी बोली भाषा हक हुक हुक हुआ करते हैं। और देखो, जैसी हमारी भाषा है वैसे उन पशुओं की भी भाषा होती है कि उन संकेतों के आधार पर वो अपने बच्चों को, अपने परिजनों को इशारों से बताते हैं। जब उनके ऊपर किसी प्रकार का प्रकार का संकट या मुसीबत आती है तो वो एक दूसरे को इशारा कर देते हैं। उनकी भी अपनी एक कोई मानो भाषा है कि जिसके आधार पर वो एक दूसरे को क्या करते हैं, सुरक्षित करते हैं या कुछ बताते हैं। कई बार यही बातें उनके बीच झगड़े टंटों का हेतु बन जाया करती है। तो ये भाषा भी उनके लिए क्या है, इनके कारण भी क्या होती है, उनमें झगड़े हो जाते हैं। जैसे कि एक दूसरे से वो जैसे स्नेह से रहते भी है, उसी प्रकार से कभी-कभी उनमें भी तू तू मैं मैं हो जाती है। हमारे मानव जाति में भी इस प्रकार से होता है और उसी प्रकार से उनमें भी इस प्रकार की हरकतें होती रहती है। महीना पहले हरी घास की चूट की तनिक सी रार को लेकर दो हिरनी आपस में भिड़ गई थी और दो हिरनी में इसी आ, महीना भर पहले हरी घास हरी घास खाने के लिए चूट की तनिक सी रार को लेकर और छोटी सी रार को लेकर उनमें झगड़ा हो गया। दो हिरनी में क्या हो गया, झगड़ा कि ये मेरा है, ये मैं खाऊंगी, ये मैं इसको क्या करूं, ये मेरा है। ये इस बात को लेकर उन्होंने क्या कर दी, एक दूसरे से वो भीड़ गई, यानी एक दूसरे से लड़ाई करने लगी। सिंग सिंग और सिंग सिंग इस प्रकार से जोर जोर से एक दूसरे पर वो क्या करने रही थी, गुस्सा निकाल रही थी। क्रोध हर जीव में दुबका होता है। क्रोध जो है आ, हम मानव में ही क्रोध है ऐसा नहीं है, पशुओं में भी क्रोध आता है, पशुओं को भी क्रोध आता है और मौका पाते ही वह हिंसक हो जाते हैं। जैसे जब स्थिति बदलती रहती है तो वो हिंसक हो जाते हैं, अपने आप को अपना आपा जो है वो खो देते हैं और एक दूसरे पर टूट पड़ते हैं। दोनों हिरनियों ने एक दूसरी को मात देने के लिए अपनी जान फूंक दी थी। तो वो इस प्रकार से लड़ाई करने लगी थी कि चाहे उनकी जान क्यों ना चली जाए, मौत क्यों ना आ जाए, लेकिन ये मेरा है। इसके लिए उन्होंने एक दूसरे की एक ध्यान ही नहीं दिया और न ये कोई पीछे हटने का नाम ही नहीं ले रही थी, ना एक दूसरी ले रही थी ना पहली ले रही थी। उन्होंने क्या कर दिया, मात देना है, यानी कि उसको मैं पराजित करूंगी और इस पर मेरा हक जताऊंगी, बस इतना ही उन पर उनका ध्यान था दोनों का।
उस दिन ही लड़ाई भिड़ाई में, उस दिन लड़ाई जो हुई जो दोनों की, उसमें इस हिरनी के एक सींग ने जगह छोड़ दी थी और आ, उसका जो एक सींग था वह जगह छोड़ दी, यानी कि वो क्या हो गया, वहां टूट गया लड़ाई में। सींग जड़ उखड़ने, सींग जड़ उखड़े पौधे की भांति कई दिन हिलता रहा था। और जैसे जड़ उखड़े पौधे, जड़ को छोड़ दिया और पौधा जिस प्रकार से लटक रहा, लटक जाता है, उसी प्रकार से वो हिलता रहा कई दिन तक। जैसे जड़ में से पौधा उखड़ जाता है और लटकता रहता है, कई बार गिर भी जा सकता है, यानी जड़ यदि बहुत ही कमजोर है या टूट गई हो ज्यादा करके, वो गिर भी जाता है। तो उसी प्रकार से वो जो सींग था कई दिनों तक उसके सिर पर क्या होता, हिलता रह रहा। बीस पच्चीस दिन बाद शनै शनै फिर जड़ पकड़ने लगा था और धीरे धीरे बीस पच्चीस दिन के बाद धीरे धीरे जड़ पकड़ने लगा था, यानी कि वो वहां पर मजबूत होने लगा था। हिरने ने आओ देखा न ताव, उन्होंने आओ देखा न ताव, यानी कि जो भी होगा वो देखा जाएगा। इस प्रकार से उस सींग पर अपने खुर का तीखा प्रहार कर उसे तोड़ पटका था। और फिर उसने क्या किया, क्रोध में आकर आ, सींग पर अपने खूर का, अपनी जो पंजे से जोर से उसको क्या किया, तीखा प्रकार किया, प्रहार किया और उसने क्या किया, उसको तोड़कर नीचे गिरा दिया, पटका दिया था। सहृदय को नाचीज की ओर से इनाम, और फिर मानो उसने वह मुझे इनाम दिया। अपने शावक को साथ लिए वह उल्लसित मन उछलती कूदती छलांगे भरती घास झाड़ियों में अंतर्धान हो गई थी। और उसने जोर से अपने सींग पर प्रहार किया था और तोड़ पटका था, वो सींग नीचे गिर गया था। और नाचीज को मैं, मेरे जैसे व्यक्ति को रचनाथ कहते हैं, मानो उसने वो एक छोटा सा <coughs> उसने एक इनाम दिया, गिफ्ट दिया मुझे कि मैंने उसके शावक की जान बचाई, तो इसके बदले उसने मुझे जाते जाते क्या कर दी दिया, वो इनाम दिया। और वह खुश होकर उल्लसित मन से उछलती कूदती छलांगे भरती घास झाड़ियों में अंतर्धान हो गई थी। अंतर्धान हो जाना यानी अदृश्य हो जाना। और छलांगे छलांगे लगाती हुई कूदती और खुश होकर वो वहां से अपने शावक के साथ अदृश्य हो गई, अंतर्धान हो गई थी।
लच्छीनाथ की नजर धरती पर टूटे पड़े हिरनी के सींग पर गई और जो धरती पर जी हिरनी का सींग गिरा हुआ था उस पर लच्छीनाथ ने देखा। उठाते हुए अपने उठाते हुए उसे अपने दिवंगत माँ याद हो आई थी, अपनी माँ की याद उन्हें हो आई। उनके घर किसी जमाने का हिरनी का सींग हुआ करता था। उनके घर में एक हिरनी का सींग हुआ करता था। जब भी उनके डेरे उठते माँ अपनी थैली में रखे उस सींग को हाथ में लिए चलती थी। जब एक जगह से दूसरी जगह उनका जो ये जो है घुमक्कड़ जनजातियों में से है लच्छीनाथ, वो एक जगह ठीक एक जगह पर नहीं रहते, उनका हमेशा एक जगह से दूसरे जगह पर डेरा जाता रहता था। तो एक जगह से दूसरी जगह जब वो स्थलांतरित होते थे तो उसकी लच्छीनाथ की जो माँ होती थी वो, वो सिंह अपने हाथ में ही रखती थी, क्योंकि वो कहीं गुम ना जाए या कहीं खो ना जाए या कहीं गिर ना जाए। वह सरसों के तेल के दिए की लो को लोहे के पतरे पर रोक कर इकट्ठा कर लेती थी। सरसों के तेल के दिए, सरसों के तेल का दिया जो जलाया जाता था उसकी जो लो होती थी वो लोहे के पतरे पर रोक कर, लोहे का पतरा ऊपर से रख कर उसको इकट्ठा कर लेती थी और उसकी उसकी जो ब्लैक कलर की जो भी उसकी लो आती थी, लो आती थी वो इकट्ठा कर लेती थी। मधुमक्खे के छत्ते की भांति पतरे से लटकी कालिक, पतरे पर जो कालिक हो जाती थी, खुरच वह उसे कांसे के कटोरे में डाल, उसको खुरच लेती थी और उसको कांसे के कटोरे में डाल हिरन के उस सींग से घिस घिस कर, फिर उसको कांसे के कटोरे में डालकर वो जो कालिक होती थी उसको वो कांसे के कटोरे में डाल देती थी और हिरन के उस सींग से फिर क्या करती थी, हिरन के सींग से उसे घीस घीस काजल तैयार करती थी। तो उसको घीस कर वो कालिक से क्या तैयार करती थी, काजल तैयार करती थी। और वो शुद्ध काजल होता था, जो अभी मार्केट में मिलते हैं उस प्रकार की काजल नहीं थे। उस समय इस प्रकार से ही काजल बनाया जाता था जो आंखों में लगाकर आंखें बहुत ही सुंदर भी प्रतीत होती थी और इससे आंखों में जो भी कचरा है जो भी है वो निकल जाता था और आंखें आंखों को भी ठंडक पहुंचती थी, राहत पहुंचती थी। वह काजल पूरी डेरों में बटता था और जो पूरा उनका जो डेरा था, जितने भी वो आ, उनके परिजन थे, उनके साथ जो घुमक्कड़ यहाँ से वहां जब वो डेरा लेकर जाने वाले परिवार थे, वो जो परिवारों में वो सब काजल माँ क्या करती थी, बांटती थी, थोड़ा थोड़ा देती थी, मासा मासा सबको दिया जाता था। घुमक्कड़ों का क्या ठौर, घुमक्कड़ जो है उनका कोई ठिकाना नहीं रहता, आज यहाँ है कल दूसरी जगह जाएंगे, क्या ठिकाना। डेरा उठते जमाते लछीनाथ से वह सिंह कहीं गुम हो गया था। और वो जो उनकी माँ उससे जो काजल बनाने का काम जिस सिंह से किया करती थी, डेरा उठाते समय एक जगह से दूसरी जगह जाते समय जो सिंह था वो मानो कहीं गुम हो गया। हिरनी के इस सींग को घर लाते जैसे काजल तैयार करती उसकी माँ साक्षात हो गई थी। और उसे यह महसूस हुआ, प्रतीत हुआ कि देखो जैसे मुझे आज सींग मिल गया है तो मानो जिस प्रकार से पहले काजल बनाने का काम होता था उस प्रकार से अब माँ मानो क्या करेगी, काजल बना लेगी। जैसे कि माँ उनके आंखों के सामने आ गई थी और माँ अब क्या कर लेगी, काजल बना लेगी। उसके मन में विचार घुमड़ा, उसके मन में विचार आया, अब वह इसी सींग का घिसा काजल काम में लेगा और इस सींग से मैं उसी प्रकार से काजल का निर्माण करूंगा, काजल बनाऊंगा और उसका उपयोग करूंगा। उसकी आंखें कम सूझती है और इससे आंखें जो है कम सूझती है, यानी कि किसी को देखेंगे कई बार आंखों में सूजन आ जाती है या आंखों का, आंखों की कुछ समय आंखों में कुछ कचरा होता चला जाता है, तो उस समय ये बालकों के लिए भी, भी क्या किया जाता था, काजल लगाया जाता था ताकि आंखें जो है वो सुरक्षित रहे, आंखों को ठंडक लगे और आंखें जो है गर्म ना हो पाए ज्यादा, तो इससे आंखें सुरक्षित रहती थी, उनमें सूजन नहीं आती थी। वस्तुएं पकड़ने में दिक्कत होती है और जितनी वस्तुएं है कि वो पकड़ने में क्या होती है, समस्या निर्माण होती है। उसने सींग को झोपड़ी की बाती में खोज दिया था। झोपड़ी की जो बाती रहती है झुग्गू की, और उसमें उन्होंने क्या कर दिया, उस पर सुरक्षित रहे इस हेतु वहां खोज दिया। कुत्ते ने वह छुरा चौक में लाकर पटक दिया था और चौक में लाकर वो छुरा क्या किया, जिस छुरे से वह शावक को क्या करने वाले थे, मारने वाले थे, उसका शिकार कर होने वाला था शावक का और उसका मांस खाने वाले थे, वो छुरा कुत्ते ने, शेरू ने क्या किया, वहां पर लाकर पटक दिया।
रख दिया वहां पर। लच्छीनाथ ने चौक में पड़ा छुरा उठाया और दूर नाले में फेंक आया। और लच्छीनाथ ने वो छुरा उठाया और जो नाला था न दूर, वहां जाकर फेंक दिया कि अभी छुरे से हम किसी की हत्या नहीं करेंगे। इस कहानी से, ये जो कहानी है ये बहुत ही सुंदर कहानी पूरक पठन में डॉक्टर रत्न कुमार सामरिया जी ने हमें बहुत ही सुंदर तरीके से हमारे अध्ययन क्रम में रखी गई है, बताई है। इस कहानी से माँ के स्नेह के बारे में कि बच्चा चाहे कहीं पर भी हो लेकिन माँ का मन उस बच्चे में लगा रहता है। माँ जो होती है बच्चे के लिए कितनी व्याकुल होती है, और बच्चों को भी इस प्रकार का भाव होना चाहिए कि मैं भी माँ जो है माँ के लिए कुछ करूं, माँ के प्रति भी हमारा कुछ उत्तरदायित्व है। और जो माँ होती है माँ के जैसा दूसरा कोई नहीं हो सकता, जिसे आदि ईश्वर माना जाता है माँ को। तो इस पाठ में बहुत सारी सीख हमें मिलती है। और पेज नंबर जैसे शुरुआत होते हैं, पेज नंबर फर्स्ट जो निकलता है वहां पर आपको क्यूआर कोड दिखेगा। उस क्यूआर कोड पर आप उसको स्कैन करेंगे तो आप लोगों को कुछ ऑब्जेक्टिव सवाल जो है, प्रश्न जो है आप लोगों को दस अंकों के मिल जाएंगे इस पाठ से संबंधित, और उनको एक एक को आप हल करते जाएंगे तो आपको तुरंत आपका रिजल्ट भी मिल जाएगा कि आप लोगों को दस में से कितने अंक प्राप्त हुए हैं। तो आप लोग उस क्यूआर कोड को क्या करेंगे, स्कैन कर लोगे अच्छे से, और जो क्वेश्चंस आएंगे उन क्वेश्चन को हल करेंगे और देखेंगे कि तुरंत आपका रिजल्ट भी आपके आंखों के सामने हो होगा। तो इससे संबंधित जो आकृतियां हैं, लच्छीनाथ का शारीरिक सौष्ठव कैसा था आप लोगों को पूछा जाएगा। चार मुद्दों के आधार पर ही आपको बताना है। लच्छीनाथ का शारीरिक सौष्ठव पौने छह फीट लंबा कद, दूसरे में होगा पतला सा सूता हुआ शरीर, तीसरा होगा लंबी गर्दन, और चौथा होगा गेहुआ रंग था। यानी संजाल पूर्ण कीजिए। इसमें आप लोगों को इस प्रकार का प्रश्न आता है। शेरू की शारीरिक संरचना, शेरू जो उसका शावक था, कुत्ता था, उसकी शारीरिक रचना कैसी कैसी थी? सूत की रस्सी सा सूता हुआ शरीर, दूसरा है दंतेल, पेट पीठ एक थी उसकी, और चौथा है लंबा मुंह तथा लंबी पूंछ थी।
आगे देखेंगे, कृतियां पूर्ण कीजिए में आकलन से संबंधित एक प्रश्न आएगा आपको। अपने शावक को शिकारी के हाथ में देखकर हिरनी की मनस्थिति, उसकी मन की दशा जो थी वो कैसी हुई? तो चार मुद्दों के आधार पर, चार शब्दों के आधार पर आपको ये बताना है। वो उदास हो गई थी, हताश हो गई थी, क्लांत हो गई थी और शोक संतप्त सी हो गई थी। हिरनी की साँसें इन स्थानों पर सिमटी हुई थी। कहां पर? दो स्थान बताए थे वहां पर, एक है फेफड़ों में और दूसरा है पसलियों में। उसकी साँसें जो है वहां पर सिमट गई थी। आपको कृति पूर्ण कीजिए में इस प्रकार का प्रश्न हो सकता है। लच्छीनाथ ने बच्चा हिरनी के पास छोड़ा तो क्या हुआ? जैसे ही लच्छीनाथ ने उस शावक को, हिरनी के बच्चे को उसी के पास छोड़ दिया तो क्या हुआ? हिरनी की जान में जान आ गई, वह चैतन्य और चौकस हो गई। उसकी आँखों से टपके ये आँसू खुशी के थे। आँखों से एक आंसुओं की दो तीन बूंदें गिरी। आप लोगों को स्वमत अभिव्यक्ति करनी होती है, अपनी अभिव्यक्ति करनी है। जो प्रश्न दिया जाएगा आपका मत वहां पर बताना है। लच्छीनाथ घुमक्कड़ जनजाति का प्रतिनिधित्व करता है, स्पष्ट कीजिए। इस प्रकार का प्रश्न होगा आपको और इसको आपको अपने मत से, अपनी अभिव्यक्ति इसके आधार पर आपको क्या करना है उसे लिखना है। कुत्ते आदमी से अधिक वफादार और स्वाभिभक्त होते हैं, स्पष्ट कीजिए। आपको पता ही है कि कुत्ते जो है, कुत्ते जो है वो कितने वफादार होते हैं, स्वामी भक्त होते हैं, वो अपने शब्दों में बताना है। हिरनी की मन की स्थिति का वर्णन आठ दस वाक्यों में कीजिए। उसकी मन की जो स्थिति थी अपने शावक के प्रति, वो आठ दस वाक्यों में क्या करना है, स्वमत अभिव्यक्ति करनी है। अपने शावक को पाकर हिरनी के मन लच्छीनाथ के प्रति उठे भावों को आठ से दस वाक्यों में व्यक्त कीजिए। उसके मन में कौन से बदलाव हुए? पहले लच्छीनाथ किस आवेश में था, कौन सी तैयारी में था, क्या करने के लिए जा रहा था, और बाद में जब उसने हिरनी को देखा तो वो किस प्रकार से उसका मन परिवर्तन हुआ, उसे कौन सी घटना याद हो आई कि जिसके कारण उसने उस शावक को छोड़ दिया? ये सारी बातें उसमें क्या करनी है, स्वमत अभिव्यक्ति में व्यक्त करनी है। क्रोध हर जीव में दुबका होता है, इस पर अपना मत लिखना कि सब में क्रोध होता है, लेकिन क्रोध को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। जैसे कि जो दुर्गुण है, दुर्गुणों से बचा ही रहना है। व्यक्ति ने अपने जीवन में क्रोध जो है, क्रोध पर जो जब भी क्रोध आता है तो थोड़ा शांत हो जाओ, पानी पी लेना, उल्टी गिनती करना, लेकिन क्रोध को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना, क्रोध को टालना है। क्रोध से क्या होता है, व्यक्ति क्रोध जो है व्यक्ति का, व्यक्ति की बुद्धि पर अपना अस्तित्व बना लेता है, इसलिए क्रोध में कुछ सूझता नहीं और गलत हरकतें होती रहती है। इसलिए क्रोध पर क्रोध पर नियंत्रण रखना अवश्य होता है। यह बात आपको क्या करनी है, अपने मत से बतानी है, अभिव्यक्त करनी है। तो यहाँ पर ये जो बहुत ही सुंदर रचना डॉक्टर रत्न कुमार सामरिया जी ने हिरनी यह पाठ से हमें बताई है, माँ की मन की व्यथा और शावक की जो कहानी है हिरनी की, शायद आप लोगों को आशा करता हूँ कि बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आई होगी। हेलो सर।
हाँ सर.
अकस्मात लचीनाथ की निगाहें, निगाहें, अकस्मात लचीनाथ की निगाहें, निगाहें दृष्टि, दृष्टि जो है उसकी वो दूसरी ओर घूमी, उसका ध्यान जो है वो दूसरी तरफ घुमा, उसकी नजर जो है वो दूसरी तरफ चली गई। निगाहें, निगाहें यानी दृष्टि, नजर।
Yes sir.
वेळ झाला सर.
Okay sir.